And welcome to the KNOWLEDGE SOURCE. So UN has called for the investigation as the police in Brazil had killed at least 24 uh, people who is considered to be involved in the drug related activities and the all kind of illegal activities. और ये जो मरने का आंकड़ा है वो अभी तक अभी के सिचुएशन में हम देखें तो वो 28 तक पहुंच चुका है। और इसमें यूएन की एक बॉडी है, उसने कहा है कि इसमें इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके की पुलिस की ब्रूटलिटी है और जिस तरीके की किलिंग है, इसमें ये क्वेश्चंस उठा रहे हैं। तो इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे कि किस किस तरीके के सिचुएशंस ब्राज़ील में है और क्यों टाइम एंड अगेन हम देखते हैं कि यूएन की जो ह्यूमन राइट्स बॉडी है वो यहाँ पे क्वेश्चंस उठाती है कि जिस तरीके की किलिंग्स वहाँ पे हो रही है, जो भी पीपल्स इलीगल एक्टिविटीज़ में ऑल्दो इन्वॉल्व हैं, लेकिन उसकी उनकी जो you know killing है इस तरीके से नहीं होनी चाहिए या फिर उनकी जो इनकाउंटर नहीं होनी चाहिए, ये सब कुछ ऐसा क्वेश्चंस मार्क हैं। तो ये सब काउंटर आर्गूमेंट्स एंड आर्गूमेंट्स हम देखेंगे। But before the starting this session मैं आपको बताना चाहूँगा, आप हमारे Telegram चैनल और Facebook चैनल से जुड़ना ना भूलें और प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें। सो, अगर मैं बताऊँ अभी police raid जो अभी कंडक्ट किया गया ब्राज़ील में, और ये जो इसके बाद जो अगर हम देखें जो सिचुएशन, उसमें एटलीस्ट 28 peoples considered to be killed by the people police of Brazil. Rio de Janeiro की पुलिस ने यहाँ पे जो स्लम्स एरिया है वहाँ पे जो भी इलीगल एक्टिविटीज़ लाइक ड्रग्स और एक्सटोर्शंस या फिर किडनैपिंग, इन सब की चीज़ों की जो एक्टिविटीज़ वहाँ पे किए जा रहे थे ये लोगों के द्वारा, उनके ऊपर ये अटैक किया गया। और इसके बाद काउंटर you know firing में दो, हम दोनों तरफ से देखते हैं जहाँ पे अराउंड 28 लोगों की जान जा चुकी है। इसमें कंसिडरिंग बाहर के लोग भी you know you know civilians भी इंक्लूडेड हैं और पुलिस से भी इंजर्ड हुए हैं। ये जो शूट आउट है ये criticism different you know countries के साथ ये एक क्वेश्चंस मार्क उठा रहे हैं ये लोग डिफरेंट कंट्रीज, और यूनाइटेड नेशंस की ह्यूमन राइट्स जो बॉडी है उन्होंने भी ये क्वेश्चंस उठाए हैं कि इसमें एक Independent investigation करने की बात उन्होंने कही है। और ये जो अगर बात करूँ मैं एक लास्ट अगर कुछ सालों में या फिर लास्ट वन डिकेड में जिस तरीके का हिस्ट्री वहाँ पे की दिनों एक पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है जहाँ पे कि डिस डिसअप्रोप्रिएट या फिर unnecessary use of force जो है ब्राज़ील की पुलिस यहाँ पे you know utilise कर रही है टू किल द पीपल, ऐसा यूएन ह्यूमन राइट्स के द्वारा ऐसा बोला गया है। सो, इसके बाद अगर हम देखें ये जो सिनेरियो के बाद यहाँ पे प्रोटेस्ट स्टार्ट हो चुका है और you know क्योंकि ये जो टोटल जो किलिंग्स हुई है वो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से हुई है, तो यहाँ पे लोगों की प्रोटेस्ट की मांग उनने ये बोला है कि may be police you know last अगर वन डिकेड से देखें तो पुलिस की जो किलिंग्स है वो कहीं ज़्यादा है। और इसके चलते हमें देखने को मिल रहा है कि जो एक ब्लैक कम्युनिटी से लोग हैं उनकी डेथ्स ज़्यादा हमें देखने को मिल रही है as compare to any other communities who are involve in such kind of illegal activities.
सो, इसमें हम देखें डिफरेंट you know protest हो रहे हैं कि हमारे जो रेसिज्म के बारे में बात की जा रही है, क्योंकि ब्लैक कम्युनिटी के बारे में लोग यहाँ पे ज़्यादा अवेयर you know कराने की कोशिश कर रहे हैं। और क्योंकि ये जो टोटल you know हम देख रहे हैं लास्ट वन डिकेड से, क्योंकि ब्लैक कम्युनिटी के अगेंस्ट जो भी केसेस हो रहे हैं या फिर जो शूट आउट्स हो रहे हैं वो मैक्सिमम ब्लैक कम्युनिटी के you know area से ही आ रहे हैं। सो, अगर हम देखें ये जो इनकाउंटर है ये सिविल पुलिस के जो Rio de Janeiro के पुलिस हेड है उनका कहना है कि ये लॉन्च्ड ऑपरेशन जो था एक क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन रिस्पॉन्सिबल जो डिफरेंट होमोसाइड्स में रॉबरीज, किडनैपिंग्स, फिर सॉलिसिटेशन ऑफ माइनर्स, ये सब कुछ ऐसे इलीगल एक्टिविटीज़ हैं जो कि ये लोग ऐसे कम्युनिटीज़ जो हैं या, या ये पीपल्स जो हैं वो इन्वॉल्व थे। इसमें जो एक्शंस लिए गए हैं वो पुलिस Rio de Janeiro के हेड जो है उनका कहना है कि जो एक्शंस लिए गए टोटली इंटेलिजेंस के इनपुट पे लिए गए और जो भी इन्वेस्टिगेशंस आने वाले you know months में किए जाएंगे वो टोटली कंप्लीट अनबायस्ड तरीके से किए जाएंगे। और उनका ये भी कहना है कि जो भी ट्रांसपेरेंसी और स्मूथनेस की जो ऑपरेशंस की हमने लास्ट टेन मंथ्स में ये ऑपरेशन को कैरी आउट करने की कोशिश कर रहे थे, और क्योंकि ये एक ऑप्टिमल चांसेस था due to the corona virus और जिस तरीके से मे बी इलीगल एक्टिविटीज़ में भी कन्फाइंड, तो इसके चलते हमने ये टोटल ऑपरेशंस कैरी आउट किया। सो, अगर हम देखें number of peoples killed in the police operations in Rio de Janeiro, अगर हम देखें जिस तरीके से जो क्योंकि डिफरेंट लोगों का या फिर डिफरेंट ह्यूमन राइट्स बॉडीज़ का ये कहना है कि जो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स हो रहे हैं ब्राज़ील में, तो अगर हम देखें नंबर्स के अकॉर्डिंग तो 2010 से देखें 2019 तक तो आपको एक, एक smooth you know follow up देखने को मिल रहा है, जहां पे हमें देखने को मिल रहा है कि जो नंबर ऑफ किलिंग्स हैं due to the shoot outs या फिर इनकाउंटर्स, वो कहीं ना कहीं एक थोरो इंक्रीज हमें देखने को मिल रहा है। और ये जो इंक्रीज हो रहा है maybe due to the different illegal activities की जो स्पाइक हमें देखने को मिल रही है, और क्योंकि डिफरेंट गवर्नमेंट्स पे ये प्रेशर हमेशा से रहता है कि किस तरीके से जो इस तरीके के इनकाउंटर्स होते हैं उसको कंट्रोल किया जाए, जो इलीगल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उनको कैसे रिड्यूस किया जाए, तो ये एक्टिविटीज़ गवर्नमेंट पे क्योंकि प्रेशर बनती है तो गवर्नमेंट अल्टीमेटली उन्हें डिसाइड करना पड़ता है कि किस तरीके से even in the case of you know killing those peoples जो those who are involve in such kind of activities वहाँ तक भी जा सकते हैं। सो, अभी हम देखें यूएन हाई कमीशंस और ह्यूमन राइट्स की बॉडी उनकी की, उनका क्या कहना है। देखिए यूएन हाई कमीशंस जो है ह्यूमन राइट्स के, उन्होंने कहा है कि प्रोसिक्यूटर जो है वो कंडक्ट करे एक इंडिपेंडेंट थॉरो इन्वेस्टिगेशन और जो भी इस तरीके के इंटर, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स या, या पैरामीटर्स सेट किए गए हैं उनके आधार पे एक थॉरो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि क्या पुलिस एक बाइस्ड हो गए you know, क्योंकि एक तरीके की देख रहे हैं कि हम जो कम्युनिटीज़ पर्टिकुलर कम्युनिटीज़ से ही लोग मर रहे हैं, तो इस तरीके का उनने क्वेश्चंस उठाया है और एक थॉरो इन्वेस्टिगेशन की बात की गई है।
अगर हम देखें ह्यूमन राइट्स वॉच जो है वो 2019 में कहा था कि 6,357 people were killed in the hands of police national nation wide. पूरे नेशन में हम देख रहे थे कि 2019 में अराउंड छह हज़ार तीन सौ सत्तावन लोग मरे और उसमें 80% were from the black community. तो ये कुछ ऐसे फैक्ट्स एंड फिगर्स जो प्रोवाइड किए जा रहे हैं जो कि क्वेश्चन मार्क उठाता है डेफिनेटली। लेकिन अभी क्वेश्चन ये है कि अगर सर्टेन पीपल्स और सर्टेन कम्युनिटीज से ही लोग आ रहे हैं तो उनकी बेसिकली डेथ तो होगी। तो ये भी कुछ ऐसे काउंटर आर्गुमेंट्स अगर हम बताएं तो हो सकता है। लेकिन आपको ये देखना है कि पुलिस ऑपरेशन जो है एक लॉन्ग स्टैंडिंग ट्रेंड जो अननेसेसरी disproportionate यूज force करता है ब्राजील में, और ऐसा यूएन का मानना है कि जो ब्राजील्स के जो पुअर या फिर मार्जिनलाइज्ड या फिर प्रीडोमिनेंटली अफ्रो अफ्रो अमेरिकन जो अफ्रो you know African नस्ल के लोग हैं उनके ऊपर अत्याचार किया जा रहा है ब्राजील पुलिस का, ऐसा you know questions mark you know raised किए गए हैं यूएन ह्यूमन राइट्स बॉडी के द्वारा। तो ये कुछ ऐसे आर्गुमेंट्स हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम देखें कुछ फैक्ट्स के थ्रू तो देखिए अराउंड अगर हम देखें total number of population Rio de Janeiro की, उसमें देखें 47% जो है वो considered to be you know white peoples and 52% considered to be black people and 1% other. So इसमें ब्लैक पीपल में भी जो पर्टिकुलर हम जिस तरीके के सूट्स आउट्स या एनकाउंटर्स देख रहे हैं वो बेसिकली अफ्रो अफ्रो नस्ल्स के हैं, यानी कि अफ्रीकन नस्ल से हैं, उनके ऊपर या फिर उन वो पीपल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं इस तरीके एक्टिविटीज में तो उनकी डेथ्स ज़्यादा हो रही है। इसके बाद देखिए जो people killed by the Rio de Janeiro, इसमें देखें हम तो 77% तक लोग जो हैं वो ब्लैक पीपल यानी कि ब्लैक पीपल्स की ही डेथ्स ज़्यादा हो रही है पुलिस के द्वारा, 15% पीपल जो है व्हाइट और 8% जो है अननोन। तो इसमें मैं मैक्सिमम में देख रहे हैं कि जो ब्लैक कम्युनिटीज के लोग हैं उन पे उन, क्योंकि वो लोग ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं तो अल्टीमेटली उनकी डेथ्स ज़्यादा हो रही है। तो ये कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं। इसके बाद अगर हम देखें एक बड़ा क्वेश्चन ये उठता है कि जो इनकाउंटर ओनली ऑप्शन है क्या क्रिमिनल को वाइप आउट करने का, तो देखिए सबसे पहले तो ब्राजील जो पुलिस है, ब्राजील की पुलिस है, ये उन्हें एक कम्युनिटी पार्टिसिपेशन करने की जरूरत है जहां पे कम्युनिटी के बिना सहायता के द्वारा इस तरीके के जो इलीगल एक्टिविटीज है उनको वाइप आउट नहीं किया जा सकता है। Only you know eliminating the criminals will not end the everything you know illegal activities. तो सबसे पहले हमें तो ध्यान देना पड़ेगा कि किस तरीके से कम्युनिटी की डेवलपमेंट हो, लोगों के पास जॉब हो, लोगों के पास एजुकेशन हो, तो अल्टीमेटली हम देख सकते हैं कि इन ट्रिकल डाउन इफेक्ट इस तरीके की जो इलीगल एक्टिविटीज़ है उसमें हमें कमी देखने को मिल सकती है। इसके बाद अगर हम देखें जो पुलिस ऑफिसर्स जो हैं, इस पीपल जो एक्सक्यूट कर सकते हैं इम्प्यूनिटी या फिर कम्युनिटीज़ जो हैं, क्योंकि एक दूसरे में डिफरेंस है तो पीपल और लोगों के बीच में कहीं ना कहीं इस इंडिफरेंस के चलते एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं है, जो कि एक ट्रस्ट बिल्डअप करने की जरूरत है ब्राजील पुलिस को, ताकि लोग उन पर ट्रस्ट कर सके। और धीरे धीरे हमें देखने को मिल सकता है जब गवर्नमेंट इन पे खर्च करेगी, गवर्नमेंट इनके लिए कुछ एक्टिविटीज़, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की you know prospects तैयार करेगी, तो हमें देखने को मिल सकता है कि इलीगल एक्टिविटीज़ कम हो सकती हैं। लेकिन अभी क्योंकि ब्राज़ील गवर्नमेंट एक you know under developed countries है और डेवलपिंग कंट्रीज है, अगर मैं बात करूँ जहाँ पे वो धीरे धीरे डेवलप करने की कोशिश कर रही हैं और हमें इनइक्वालिटी भी देखने को मिल रही है, तो इस तरह के कुछ सिचुएशंस के चलते हमें इस इलीगल एक्टिविटीज़ को देखना पड़ता है। आपको एक और मैं आपको फैक्ट्स बता देता हूं कि कांग्रेस जो है लास्ट ईयर 2018 में एक बिल पास किया था अक्टूबर में, उसमें यह किया गया था कि जो भी आर्म फोर्सेज हैं और उनके ऊपर अगर कोई इस तरीके के एक्विजिशंस होते हैं कि वो अनफुल अनलॉफुल किलिंग्स या फिर सिविलियंस की इनकी you know प्रोसिक्यूशंस में उनकी डेथ हो जाती है, तो वो केसेस जो था वो सिविलियन कोर्ट से ट्रांसफर करके मिलिट्री कोर्ट्स को दे दिया गया था, यानी कि सिविलियन कोर्ट्स में कोई भी हियरिंग नहीं होगी। तो इसका मतलब ये है कि मिलिट्री को पावरफुल बनाया गया है और कोई भी क्वेश्चन मार्क अगर होंगे तो टोटली वो मिलिट्री उनको you know protect protection दे सके। तो ये कुछ ऐसे you know situations हैं जहाँ पे अभी ब्राज़ील अभी इस तरीके के सिचुएशन से गुजर रहा है और मे भी हमें आने को you know आने वाले समय में देखने को मिल सकता है कि ब्राज़ील एक थॉरो इन्वेस्टिगेशन के लिए जाए और मे बी ये जो इनइक्वलिटी है उसको हम उसमें भी कमी देखने को मिल सकती है। So that's it for today. मैं आशा करता हूँ आपको इस सेशन में कुछ नया सीखने को मिला होगा। So thank you as always for joining.